हेलो दोस्तों, welcome to Study Educate. आज हम बात करेंगे Indus valley Civilization ke Bare Me और इसके बारे में संक्षेप में थोड़ा सा जानकारी इकट्ठा करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। वर्षों पुरानी सिंधु घाटी सभ्यता बीसवीं सदी के द्वितीय दशक तक एक गुमनाम सभ्यताएँ थी, अर्थात लोग इस सभ्यता के बारे में अपरिचित थे। विद्वानों की धारणा थी कि सिकंदर के आक्रमण यानी 326 ईसा पूर्व के पूर्व भारत में कोई सभ्यता ही नहीं थी। बीसवीं सदी के तृतीय दशक में दो पुरातत्व शास्त्रियों दयाराम साहनी तथा राखाल दास बनर्जी ने हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो के एक प्राचीन स्थलों से पुरावस्तुएं प्राप्त कर यह सिद्ध कर दिया कि सिकंदर के आक्रमण के पूर्व भी एक सभ्यता थी जो अपने समकालीन सभ्यताओं में सबसे विकसित थी। कालांतर में sir John Marshall, Madhav Swarup Vats, K N Dikshit, Ernest Mackay और स्टेन, अमलानंद घोष, जी पी जोशी आदि विद्वानों ने उत्खनन करके महत्वपूर्ण सामग्रियां प्राप्त की। उत्खनन से प्राप्त अवशेषों के आधार पर इस पूरी सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता अथवा इसके मुख्य स्थल हड़प्पा के नाम पर हड़प्पा सभ्यता कहा जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्र अत्यंत व्यापक था। आरंभ से हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई से इस सभ्यता के प्रमाण मिले, अतः विद्वानों ने इसे सिंधु घाटी सभ्यता का नाम दिया, क्योंकि ये क्षेत्र सिंधु और उसकी सहायक नदियों के क्षेत्र के क्षेत्र में आते हैं। पर बाद में रोपल, लोथल, कालीबंगा, बनावली, रंगपुर आदि क्षेत्रों में भी इस पर सभ्यता के अवशेष मिले जो सिंधु और उसकी सहायक नदियों के क्षेत्र से बाहर थे। अतः इतिहासकार इस सभ्यता का प्रमुख स्थल केंद्र प्रमुख केंद्र हड़प्पा होने के कारण इस सभ्यता को हड़प्पा की सभ्यता नाम देना उचित मानते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता थी जिसका उद्भव ताम्रपाषाण काल में भारत के पश्चिमी क्षेत्र में हुआ था और इसका विस्तार भारत के अलावा पाकिस्तान तथा अफगानिस्तान के कुछ क्षेत्रों में भी था। सिंधु सभ्यता का भौगोलिक विस्तार उत्तर में मांडा जम्मू से लेकर दक्षिण में नर्मदा नदी के मुहाने तक तथा पश्चिम में सुतकांडोर से लेकर पूरब में आलमगीरपुर मेरठ तक था। यह उत्तर से दक्षिण में लगभग 1100 किलोमीटर तथा पूरब से पश्चिम में लगभग 1600 किलोमीटर तक फैली हुई है। अभी तक उत्खनन तथा अनुसंधान द्वारा करीब 2800 स्थल ज्ञात किए गए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता अपने त्रिभुजाकार स्वरूप में थी जिसका क्षेत्रफल लगभग 13 लाख वर्ग किलोमीटर है।